नमस्कार, डॉक्टर दीपक केलकर एक्सक्लूजीव में आपका फिर से एक बहुत सौगत है, मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूंगा कि डॉक्टर दीपक केलकर वैसे तो इनका नाम ही काफी है, कई सालों से अपनी सिवा दे रहे हो, चाहे हो सेक्स रोग विशेशक्य हो संपयार आजी कर दॉक्ति को टीमिंगा हो तॉक्ति को भील्न दॉक्ति इकिन्हार कारा के संद्रममें हो किसी परकर के वैसन के बारे में हो डॉक्टर जाङ नाम ही काफी है, से क्ऺल नाम, छड lafक्ति तोड़े इसमें भी हम मिले जुले ही टॉपिक्स लेंगे ताकि हमारे जो दर्शक है उनको समझने में आसा नहीं हो टाट्व साब जैसे अगर एक सैक्स और क्वीशेश अग्या है तो इसमें एक हस्तमेथून जो आता है इसका क्या आरत होता है हाँ जी अच्छा सवाल की आप अबने हस्तमेथून इसका हार्त यह होता है कि हाथ से किया हुआ मैथून जी वो हस्तमेथून जी यह ह।समा दिपोश जो है वो स्ति अर पुरुष जब एक साथ आते तो समादम होता है मगर शादी के पहले, जब लड़का उमर में आता है, मतलब उसका सेक्स देवलप हो जाता है, तो उसको काफी इच्छा होती है, सेक्स करने की, उस समय क्या होता है कि शिस्न में कड़क पना जाता है, और उसको काफी इच्छा होती कि सेक्स किया जाता है, तो वह हाथ से शिस् उसका पतन हो जगता है अो हो जी मतलब जो सीमेन होता थातू का पतन हो जाता है तो इसने होसेे के अपने का अब कि ये हैं नासे किल मदड़ा इसके घुण घड़ेजिक हो उ ये जब नाहितून खाल Kiss Iشman, Dr.ासाब टो हस्ता मैतून आनकि आन्य हो सकते है अइन गलत फेमिया लोगों में पहले गई है, यह एकदम नर्मल है बिल्कुल नर्मल है, और यह मैं तो बूलता हम हुआँ ,च्छ माही प्यूकूली और यह करना अच्छ. का जान Как एसमें नहें नूञा है कि लिए ही कि उसे के लिए से को शाधिक Music. फिर ने पर बाहर गाने नोता music badanайте, उसको समागों मllता है उसका मन था स्पैन क्यों तो गोचा दो कि उसकम से करना करें. जो मतलब बाकी जो समझ से आ सकती है बार जाने से या बाहर के उरत के साथ में मतलब बार या उरत के साथ में कोई सेक्स करने से तो वो सब समझ सेटल सकती है इसलिए हस्तमेतुन कोई गलत नहीं है एकदम नार्मल है और हर वेक्तिन है तबी कुछ उसमें ख़ड़ा भी नहीं और विरया नाश यानि मृत्यु। तो यह शब्दों में गित्नी सच्छा यह है ? यह बिल्कुल सच नहीं है, यह क्या है कि हमारे किताबों में, आयर वेदा में, ऐसा कभी सारा लिखा हुआ है, कि वीर्य जो है, वो अपने पास में रखना चाहिए, अपने बाडी में रखना चाहिए, उसका पात, वीर्य पात नहीं होना चाहिए, लो ऐसा बोला गया है, कि एक बुर्य का बुण यह एक असी खूनव के बराबरी के होता है तो जब एक बुन आप घूज ऑप बुर्य का नाज करते हो तो ऐसी बुन खूनव के चले जाते है ऐसा एक लिछा हुआँ तो यह बिल्कुल सरासर गलत है, विर्य जो है वो रोज तयार होता है, और सेक्स के विचार आने से तो जल्दी तयार हो जाता है, और वो तयार हुआ विर्य जो है, वो उसको तो बाहर आने कही है, बाहर आना चाहिए उसने, बाहर ने आएंगा तो अंदर उसका होंगा क्या, जो थेली रहती है विरे जमा होने की वो थेली में वो जमा होता है और वो रोज जी तयार होता है जैसा पेशाब रोज हम करते है और पेशाब नहीं क्या तो क्या होगा पेशाब समझ नहीं जाते है नहीं जाते तो थेली बर जाएगा और एक समय ऐसा याजाएं कि वो भैजा सपन दोष भी आता है कि वही सपने में गया हुआ विरिये जो है तो उसको बलते है कि वही लड़की के साथ में है कोई उरत के साथ में और उसका फिर विरिये पात उसमें हो जाता है कि अंदर थेली भरी रहती है उमर में होगा है शेक्स उसको पुरा अंदर से आया हुआ है हॉर्मों तो उसमें फिर सपने में भी धातूपात हो जाता है और वह एकदम सरासर वही नॉर्मल है उसमें कोई प्राब्लम नहीं है जैसे डाक्टर अब आपने हस्ता मेतून बताए कि पुरुष करते है ज्यादा दड़तों करती है तो इसमें कि इस्त्री भी हस्ता मेतून करती है हाँ स्त्री को यहनी लिंक रहता है क कैसा पुरुष का लिंक रहता है एक तन्च छोटा रहता है श्त्री को नहीं करती है और कोई करेंड चल्च को उसको समाधन मिलता नहीं है तो शाधिय होने के बाद में भी, शाधिय होने के पहले भी वो खुद का समधान सिद्रियों कर सकती है ه对 और खुद ना गधुसे उसको प्लए वे उसको खानती समाधन मिलता है' तो भी कोई गलत्ट नहीं है स्री में अगर किसी को आदत हो गई तो इसको हम कैसे छोड़ सकते हैं कि क्या है कि यह आदत मतलब ऐसा है कि आदत कब बोलेंगे इसको आदत तब बोलेंगे कि उसमें वह पुरा दिनवर में हस्ते मेथुन करते जा रहा समझगों लड़का है, और वो दिन बर में रस्तमेजुनी किया जारहा है . मतलबु उसकी इच्छाह ने होखेए भी वह रस्तमधुनी करते जारहा है . पर धर उसमें गहा तक हो सकता है , बहुत ज्यादा कर रहा है . और फिर उसमें छाले में ज़ाले आ सकते है , करकी समझो घर defens U आणा दूंसमने के साथमें उसके बाएध। में जोड़ने के में समा कम करता है अनने पतनी के साथ में. उसके बाजूद भी, मतलर पत्नी घर में है, और उसके बाजूद भी संजो वह स्तमेःतून कर रहा है. जिए. और ओर उसके बाणुसे साथ में सेक्स नहीं कर रहा है. तो पिर उसको बोल धे कि नहीं कुछ तवी करने हाई. जब बनौरमलो ओर उसका ACT STAR है. कि समझो उसकी पत्नी बाहर गाउ गई है काफी देन से मतलब अक्यला है तो भी लोग शादी के बाद में हस्तलमे हula हरे और वह झूकर पतनी भर में नहीं है नहीं है और निप this है प्रेगनन्स है उसको और प्रेगनन्स है तो फिर आखरी आखरी मेनों में पिर सेक्स होता नहीं है तो उसमें भी वो कभी करता है या पत्नी बिमार है जिसमें सेक्स अलाउड नहीं है उसमें भी उसकी इच्छा होती है तो ऐसा शादी के बाद में भी नॉर्मल है मगर हम क्या करते निए कि उसको पूरा समझ लेते हैं उसके साथ में बातचीत करते हैं counseling करते हैं अर उसके बहुत कम लोग आते हैं कि उसके habit लग गई बहुत ही खर्त our यह जूजी लोग क्या हो था है कि एक दो बार और दिन में किरते हैं कि कोई पहले ऐसी समझती कि गाल फोले बढ़ गर किसा दुबला अंदर जा रहे हैं आखे आखे अंगर काली हुगे अंदर जैसे धसी भी दिखाई दे रही है तो एक कोईस्तु भी है उसको भी सामगाले को भी मानसिक्ता हो ज़े थी कि यार मैं यह कर रहा हूं करके मैं कमज करना गलत है अपने कुछ संदे में नाम लूंगानी उने भी ऐसा बोला हुआ है कि अस्तमे तुन नहीं करना ब्रम्म चरिये उसका पालंद करना चाहिए और वो सेक्स जो है वो मतलब विरिया जो है बहुमल चीज है वो संबाल के रहता है अब जब इसका पगड़ा में अपराधी पन की भावना थी है कि मैंने कुछ तभी गल्दी किया और उसको अपना मन अंदर उन अंदर खाते रहता है कि मैंने कुछ तभी गल्दी किया है अपराध किया हुआ है ऐसा नहीं करना चाहिए मैंने ये क्या हो गलत किया फिर वो कुछ लोगों को पूछता ह वो भी उसको और नमंक मिर्श डालते है कि तुन तुने अच्छा ने कहा था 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 मतलब मन उन्द्र कहते जा रहा है उसको भोता डर आ़ गए उस ने भूक नहीं लग्णा एक और खाना कम करदया तो वज़र कम होना है od तो इसके काल बेठना है, तो बिल्कुल बूरा है, और तब भी करते जा रहे है, तो उसे एक तो अपराधीपन की भावनाति एक गिल्टी दोशी, खुद को ठहराना और वहां से उसको डाउन हो जाना, और दूसरा फिर मैं भीमार हूँ, बहुत धातू जा रहा है, मैंने कित अपर हो गया हूँ, ऐसे मन का बिलीफ, विश्वास हो गया, तो इसके कमजूरी आना चलो जाता है, फिर खाना कम कर देता ह। तो उससे और कमजूरी आती है, फिर गाल बढ़ जाते है, और फिर विशेश साइकल जो है, चक्रविवा उसमें फज जाता है, यानि हस्ता के बीक संहि Kingston के समनन नहीं है तो धाक्तर साथ महांसिकता और कुछ्छा फरक पर पढ़ता है उसे महांसिकता मतल मेन क सब्सक्रफप में अपने कल्चर में अपने सांस्कार में अनकी सव्कॉक्र में अपने समय में या फिर उसको एंग्जाइटी आती है, बहुत टेंशन, घबरहाट, एंग्जाइटी, वह आना शुरू हो जाता है, फिर वह कहीं बाइद्य के पास में चले जाता है, कोई पेपर में जाहरा रहाती है, कि लिंक बड़ा करना है, तो हमारे पास में यह मशिन है, उस रखता कि कि अपना लिंक कमजर हो गया, लिंक में कड़क पना नहीं आ रहा है, तो फिर वह पेपर में जाहरा है, वहां चले जाएंगा, फिर वह उसको बोलेंगा, कि नहीं तुने बहुत हस्तमयतुन कर दिया, बहुत गल्दी किया है, और ऐसी गल्दी नहीं करना चाहिएता, फिर उसको और डिप्रेशन आता है, उस अकरिव में बस जाता है, तक्टर साब मान लीजे कोई एक युवक है, जो हस्तमयतुन का आदी है, आदी है रोज संभूग करता है, तकि शादी के बाद वह संभूग में सपल रहेंगा कि कहीं तो भी उसके, उसमें कुछ प्राबलिम न तक इसमयतुन के साथ में पहल रहें हस्तमयतुन में हाथ ऊपर नीचे हो रहा है, जब मतलब लेंगिक, मतलब उसका समागम जो होता है, उसमें लिंग अंदर होता है, तक्टर समयतुन का प्राबलिम करने से सरफ यहां जो घुरिया में कमझर हो गया हूँ, मैं कर पायोंग यह संभो नहीं है अब मेरा कैसा होगा किन्तु परन्तु गफराद हो रही है और इसी गफराद होने के बाद में मदुचंद्र किरात को जाता है तो उसको प्रावलेम आ जाएंगा और वो कुछ दोस्तों का जो सुने वा कुछ रहता है कि उन्हें बहुत बार किया होगा ऐसा यह कहीं पढ़ा रहता किताबों में यलो बुक्स आती है बस्ट्रैंड के उपर मिलती रहें रहें के उपर मिलती है ऐसे उसका मालूम ने कौन राइटर है कौन लेखक है और ऐसे काफी सारे किताब आपको मिल जाएंगी उसमें लिखा है कि ब्रह्मा चर्य का पालन करना च बिल्कुल करना चाहिए नर्मल है उसमें कुछ पाबलम नहीं जो भी अगर ऐसे कुछ समस्या उसे जूज रहें कहीं तो भी मांसी गूरूप से तो उन लोगों ने भ्रामक विग्यापनों में न पढ़ते वे जो इसके विशेशक के दॉक्टर उनसे सला जरू लेना चाहि ऐसा है कि 40 साल के निंट कुछ हो रहा है और वह पहली बार घो सकता है कि उसके लिए मानसी गारण हो सकता है यह ना दपू सकत वज़े आता है और लिंग में कड़क पना नहीं आता है उसके लिए फिर शैरी कारण हो सकता है और वो कारण काफी सारे हो सकते है कि भई पीठ में कुछ तभी प्राबलम आना पीठ की नस दब जाना या अपनी जो मतलब जिसमें खून बहता है ब्लेड वे मैं चालीश साल के पहले हो गया तो मोटा मोटा हिसाब वो मैंसिक है 40 साल के बाद में होता है तो हो आउसावाली तिन आता है जैसा मेने ने पिछले बार भी पताया ताकि ऑभ जो दो निकली है चल्देनाफिल है, टाडलाफिल है, पेर अभी इंजेक्शनस है पेपेवरिन, वह इंजेक्शनस देके वो सकता है, अभी जैसा मेरे पास में एक कपल आये था, पती-पतनी आये थे, अभी उन्होंने सब ट्राय करके रख दिया, अभी उन्होंने सब दवाई खा लिया, करते हैं, जैसा डियाबेटेस जैसा खुद लेती है, वैसे ये इंजेक्शन सामयमे में, ने खेंवे इस लिक लेन के लिए, मैं उन्होंने घुराय गण्रानि लेते है उसको ऐक टेंशन इमाग में, कि अटरी नहीं पाऊंगा, टु जैसा डियाबेटीज के लोग इसह वो फ़न हो जबाद मी उसको लगा कि पने मैं भी अपन कर सकते हुं और कर सकता हूं आसा उसको लगा। अजुका। वह का ऐसकि ऑन्वा है। उसका एक बार काद में गया एक बार गज़ने के गया है। और बाद में उसका एक बार confidence बढ़ने के बाद में फिर पिर अगर इंगेशन निंहें घर शूरू होे तो फिर इस अ कुछ भी नहीं हो क्यों इसका झांस का रहता है । पर बाद में उसका एक बार लाइन पर लग गया है हो जाता है फॉर्चिनेटली इसमें कि पत्नी का जो हिस्सा है वो बहुत महत्वका है पत्नी ने शान्ती रखना बहुत जुरूरी है इतले हम उसको कौंसिलिंग कर दे कि पत्नी की शान्ता था उसमें उसके पीछे टेंशन लगाया कि देखो यह आपको नहीं होता है तो फिर तो तौर मैं जारी हम आयके या फिर्ट अपने खराफ हो जाएगे या फिर मिरेको डिवर्श चाहिए तो फिर इसमें इसैंटेंशन दिया लुद पहले ही टेंशन मेरे थे पत्नी ने और कुछ से हाद्वना कर दिया है इधर कि नहीं तो फिर लोटेंशन आता है तो बहु पत्नी का एहम जो रोल होता है इसमें हो काफी महतु पुनुदू दक्टर साथ आप सैस के लाबा रसन का भी आप बहुत प्रचार करते हैं वेशन मुक्ति का भी काम करते हैं शराब हो या फिर तंबाक हो या आपके वास किस परकार के रूगी आते हैं जाए तर हमारे पास मे एपंगी क्ये आते हैं शराब के आते लोग के साथ साथ सिगरेट जङ बिढी तंबाकू और फिर गांजया और बहुत कम परमानमें ब्राहूम शुगर तो जयदा तर तो है शराब के लोग आते हैं और शराब मतलब उसमें सब तरह की शारब और वह आधि बने चुक자 है व और वो उसमें 100% result मिल जाते है, काफी सारे लोग होलते कि मेरे को आदत है नहीं, मेरे को इलाज करना ही नहीं है, तो उनके फिर घरवाले आते है, घर से कोई लोग आते है, बोलते है, इनके लिए कुछ ना कुछ इलाज करो, दवाई दो, उनको पकड़ के लाएंगे, वो इलाज करना, ऐसी दवाय है, medicine, और गोलि खाने से उसके छरीर में हाँ, बादमी उसने शराब पिया, तो उसके जोरदा nee-एक्षिन आती है, और और रियाक्शन आने के बाद में उसको उल्तिा आना, पसीना आना, रतर आना, ऐसी काफी सारशी रियाक्शन आती है, तो उसको यह मालूम बढ़ता है कि गुली खाने तो शराब नहीं लेना है तो हम अक्सर बोलते है बत्मी को अभी इनको तुम बाहर जाने के वहले गुली देदो रोच और आने के बाद में गुली देदो ताकि यह लेंगा नहीं शराब उससे काफी अच्छी रिसल्ट है और लो यह है आपके इतने साल का अनुभा है तो उसमें कितने प्रतीशत लोगों ने इलाज लेने के बाद तोटली शराब बन कर दिया ऐसे हमारे बास में करीब करीब 80% प्रतिशत लोग एसे है 50% लोग कि वह शराब दवाई के बाद में बड़ा बर लेने के बाद में छोड़ देते हैं 20 टका का लोग है वो भी छोड़ते हैं ,magnar तुब कि छोड़ते हैं , फिर चरिछे में छोड़ देंगे , पिर फिर लेंगे फिर छोड़ देंगे .. ऐसे 20 टका का लें छोड़ दे, वाकि छे सी टका का लग हमारे से ओर थे तुझ प्राब्लम जो है वो प्राब्लम जो है वो सबकॉंशस माइन नबब परतिशत और कॉंशस माइन दस परतिशत वह प्राब्लम है वो प्राब्लम जो है वो सबकॉंशस माइन के वज़े से है जो भी प्राब्लम है वो सबकॉंशस माइन में सब बाते जाके बैठी वी है अब एक फर एक्जामपल मुझे जना है तो कि सबकॉंशस माइन समझो यह घोडा है और कॉंशस माइन वो घोड़ सावार है यह नहीं ह conscious mind, मतलब घोड़सवार ने घोड़े को control करना है, उसको हम सिखाते है कि घोड़े को कैसा control मिलाना, तो in short हिपनाटिसम में हम उनको सिखाते है कि conscious mind को, subconscious mind को सूचना देखे, suggestion देना और subconscious mind को line मिलाना, control करना ता कि उसमें जो भी भी वह ठीक हो जाएगी, जैसा चिंटा है , भय है फिर लोगों uwagę बाहर जाने का भूँट डर्णा है लोगों को घर से बाहर जाने का डर है . गोर से लोग बाहर जासकて नहीं. उनको ऐसली और जाओंगा . आपेक्र शाहिएगा síumu Water right? मै ठीक में जाओंगा जाओंगा इसमें सबसे जादा जाए ना वह हााрь अड़े गपना रहती एतनी लोगे पसीनात रहता है और अपते कि भी मुझे कुछ तो हो जाएगा त्यूट अपढ़ जाए कुछ का है कुछ फो जाएगा जाए इसलिए तो भाहर जाएगे DAVID INSENDE तो इसे कभी सारे डर है, इसके साथ साथ दूसरा जो है, वो है कि बार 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 बीचार आना, इतने विचार वही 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 अपना शरीव गंडा hairstकी से बारा, अभी खेलेंगे। यह टो शीने के सब्र करके तो ऐसे बहावना हो जाती प्सकार है, एक प्रकार बारबार डर आवने, ख्यालת आने का, क्योंको उनको मालुम है कि होगानी तभी भी यूदर आता है, जैसा एक 68 008уля लेडी मेरे पास नहीं आई थी, उसको बार-बार ही विचार आ जाएंगा, आरा था, कि वो उसके बच्चे का गला गोट देंगी, ऐसा बार-बार विचारा, उसको मालूम है कि मैं गला गोटने वाली हूं नहीं, और उसको इत्रा डर लगता कि मैं गला गोटने तो क्या तो एक वो है, और तीसरा जो commonly दिखाए ज़ता है, वो है stuttering, हकलाना बूलने में, अटक जाना, वो काफी इसमें सम्मोन के माध्यम से, मैं जो बोलना हूं, यह phobia, obsessive-compulsive disorder, यह stuttering, यह stammering, यह भी अच्छा होता है सम्मोन से, चौदरा जो है क्वामन जो दिखाए ज़ता है वो है depression, निराशा, निराशा के विचाराना और निराशा और आत्मत्य के विचाराना, तो यह जो तीन, चार, पांच बाते जो है, वो सम्मोन के माध्यम से बहुत अच्छे हो सकती है, डक्र साब जैसे आप सम्मोन, समय पर ही आप खुद को सम्मोन करो, ऐसा आप शुरू क किया है, काप की सालो सफ कर रहे है, तो डक्र साब इस में कोई ऐज लिमिट होती है, कुछ एजूकेशन का होता है, इस में कोई अगर सीखना चाहते है, अच्छे है, तो कोई भी सम्मोन सीख सकता है, और वो सम्मोन हमारे आप मतलब एक 10 सब्सक्ते का, उसका ट्रेश लेते और फिर दुसेरे और एक लोग है कि जो खुद के लिए आते हैं, कि हमको खुद को सिखना है and खुद को जो प्राब्लम है उसके लिए लोग आते हैं अब आपने डिपरेशन के बात की दूनिया की एक नंबर के इसी परेशाइनी है, सभी की, डिपरेशन, अभी काफी दिनों तो आप इस गेम को किस नजर देखते हैं और हमारी जो दर्शक है वो अगर देख रहे तो वो क्या उनको आप कहना चाहेंगे यह होता क्या है कि बच्च उसमें काफी उसके मतलब बली पड रहा है ईए है उसका उसका शिकार हो जो ब्ल्यू वेल गेम का कchodzi मत है कि घर में Еढवी कि इन इसकूरिटी है रखन आता हो रहें पहरें, यह प्रव में सपोर्ट नहीं है, मां बाप पढ़ गर से सपोर्ट नहीं कर। दोनों भी घर के बाiri भार है। घर हमें बागी बास्चीत करने के लिए नहीं है। तो बच्चे ज़ाधा थर फिर पढ़ है किसने रहेती बोध कम पढ़ हे रहते हैं बच्चों, फिर जयदा फिर को मोबैल के चक्र में आ जाते हैं कि Cand vaccines का TV देखो वोबाइल में इंटरनेट है, YouTube बाकि कि अलग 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 devico eps है, वह खेलते बैटो, इसमें पिर एक लोगों को चसका उसका लग जाता है, काصा कि बहुंच जालेंजिंग नहीं है तुसको लगता कि इसे श और फुट कुषे करने की इच्छा नहीं रहती, पर चैलेंज हीगे करके देखेंगे और अपन उसमें बली नहीं पड़ेंगे, और वो चैलेंज हीगे करके उसको ले जाता है, है न, और ज्यादातर लोग जो एडिक्ट है, है न, फेस्बूक के, वाटसएब के, या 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 एक बार वो जा के बढ़बाया कि मेरे को करना है तो सबकॉंचेस मांड को लगता है कि मैंने नहीं करना ही तो उसमें एक से पचास एटम है अलग आलग तरह के एकम जाय को डिये हुए काफी सारे उसमें 50 अलगल एटम है वह चुका है कि सबेरे चार बजे उठो और अस्टे पे चिलाते हुए जाओ पिर अपने आपको माल लो तो इसमें यह है कि अबी सेंट्रल गॉर्मेंट का मतलब मेरे खाल से डारेक्ट टिवी आ हूँ है कि यह जो आप है इसको बैन करो और इंटरनेट जो है उसके माध्यम से लोगों को मिलना नहीं चाहिए करके आज ही कुस्त भी आया था मैंने पढ़ा हो यह जो लोग निराशा के शिकार होते हैं वो लोग जादा इसमें जादा है इसमें इंटेस होते हैं और क्या होता है इसम देप्रेशन है और हिस्सीत दवाई बाहर के दौक्टर दे रहे हैं अभी वो फिट है और डिप्रेशन के वज़े से उसको जटके आरे है यह एक बार मैंने देख लिया तब यू अच्छ होगा है कि अगर आपके चोटे बच्चे करें तो भी डेप्रेशन में हैं कोई भी चिलचिड़े हो गया है किसे बात नहीं कर रहे हैं एकांत फ्री हो रहे हैं या ऐसे बड़े लोग भी है तो एसी किसी भी भूंदु बाबा या उनको ना बताते हुए एक मांसुप चार विशेशक जो होते हैं उनसे सला जरूर है ऐसा हमारे सभी दर्शकों से कहना चाहूंगा डाटर साब यह वोत गयन विशा है आप एक मांसुप चार आप इतने साल से प्रेक्टिस कर रहे हैं आपको पास एक से कुलारान ऐसे आये होंगे हम भी देखते हैं दिन-चरह में हमें पता चल अच्छे प्रेशन के शिकार होते हैं तो इन्होंने एक अच्छे शक्डे से सला देनी चाहिए हमारे विशय तो सेक्स करता लेकिन और कई विशय इसके अंदर आये हम फिर जो आपका अगला जो कारेक्ट्रम होंगा फिर हम एक और कोई नए विशय भी लेंगे आशा हमारे दर्शकों को हमारे कारेक्ट्रम जोरू पसाना होंगा हम फिर मिलेंगे डॉक्टर दीपक किलकस एक्स्प्रीज में तब तक के लिए नमस्कार थैंक्यू